आउज बिल्लाहिमिन शेटवान इर्वजीम बिस्मिल्लाहिद वाख्मान इरहीम असलाम लेकूम दोस्तों मैं हूँ मौसिन दवा और आप लोग देख रहे हैं 24R7 टीचर्स आउनलाइन यूट्यूब चैनल दोस्तों कलास चल रही है हमारी इंट्रोटक्शन टू बिजनिस क और आज उस सीरीज का हमारा 31 लेक्चर है दोस्तों आज की कलास जो है वो बहुत एहम कलास है हम अगर बात करें आपकी असाइनमेंट्स की या आपके एक्जैम की तो दोनों पॉइंट अफ व्यू से जो है यह हमारी बहुत एहम कलास है तो चलिए दोस्तों हम एक बार और पहली जो हमारी class थी पिछली class ॉसके अधर हमने पहले भी यानि product की बात की। हमने different types of products को देखा हमने देखा कि कैसे एक new product develop होती है और वो life cycle को देखा कि कैसे वो introduction से decline की तरफ जाती है. यहाँ तक थी पिछली class अचली class ॥ भी हमारी product से related है लगिन आज की क्लाव के अंदर हम अपनी जो प्राड इक है उसके ब्रैइंड की बात करें कि प्रेंड की होता है। अब ब्रैंड इस और करेक्टर दाइट दिस्टिंग्शिव आप बिजनिस और गनिजेशन प्रॉडक्ट और सर्विस इस वाम अधर सैलर के ब्रैंड जो है वो एक ऐसी खसुसियत है जो आपकी प्रॉडट्ट को दूफरों से मुख्तिलिफ करती है अफ़न बिजनिस अदें को किसी सिंबल के सरीए या किसी नेम से या किसी डिजाइन से जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं हमारे पास मुख्तिलिफ अक्साम के जो है वो ब्रैंड होते हैं हम इस स्लाइड के ओपर देखेंगे कि हमारे पास कौन-कौन से जो है वो ब्रैंड अवेलेबल है पहला जो ह एंड ग्रीट के हम जो है आप सोशल मीडिया के थूँ अपना पर्सनल ब्रैंड बिना लेते हैं फार एक्जेंपल अगर मैं मिसाल लूँ अपने ही इसी यूट्यूब चैनल की जिसका नाम टीचर्ज ऑनलाइन है आप किसी से भी बात करेंगे कि आप में वी यू के बहुत अच्छे लेक्चर्ज किसके लेने चाहिए तो वो आपको फॉरण ही एक नाम जहन में आएगा कि आप टीचर्ज ऑनलाइन पर चले जाएं और मौसिन भाई के जो लेक्चर हैं वो आप ले लें तो आपको असानी से जो है वो चीजों की समझ आ जाएगी तो यह जो टीचर्ज ऑनलाइन चुका है इसके बाद अगर मैं बात करूं दूसरी टाइप की तो वो है कॉर्पोरेट ब्रेंड और कॉर्पोरेट ब्रेंड इस अगर मैं यही अपनी यूट्यूब चैनल की मिसाल लूँ तो इसके अंदर वो जो आपको मेरा लोगो नज़राता है टीचर्ज ऑनलाइन का इसके बाद है हमारे पास प्राड ब्राड प्राड ब्रेंड अप्राड ब्राड ब्रेंड चैनल के आप कौन सी ऐसी आइटम बना रहे हैं जो आपको दोफरों से मुख्रिष करती है यहां पर एक्जेंपल जो ली गई है that is गोर्मे फूट अब गोर्मे फूट जाएब तर तो ड्रिंक्स्ट है वो उनकी ऐसी ब्रैंड है कि जो डिस्टिंशिव करती है आपको डूसरे ब्रैंड से, कोको कोला से या पैपसिप से, क्योंकि इसकी जो प्राइस है वो भी रिजनेबल है और ये इसी टू अक्सेसिबल भी है, तो ये गुर्मे की यहां पर एक्जम्पल आफरी जो हमारे पाफ टाइप है हो सर्विस ब्रैंड, अब जिस तरह हमने प्राड़िक्ट्ट ब्रैंड को देखा इसी तरह ही हमारा सर्विस ब्रैंड है, सर्विस ब्रैंड इटेंटिफाई what needs one company service is different from other business के कौन सी services ऐसी हैं, जो आपको दूसरे जो है अपने business से different मिलती ह यहां पर जो एक्जम्पल ली गई है, वो कारवाश की ली गई है कि आप कारवाश करवाने जाते हैं, तो वहाँ पर आपको different packages दिये जाते हैं, मतलब service दी जाती है, car wash की सहुलत मुएसर है, पहले package के अंदर फिरस आपको car wash की सहुलत दी जाती है, tuning की दी जाती है, oil change करने की दी जाती है, आपको अंदर से गाड़ी धोने की फर्वेश, तो different आप packages बना सकते हैं, और यही जो packages हैं, यह आपको differentiate करेंगे from their competitor, आपके competitor से, इसके बाद दोफ़तो brand के बाद, आज की class का हमारा जो दूसरा topic था, वो था हमारे पास, आगे भी हमारे पास, मेरे ख्याल में, दोस्तों, अगली slide के उपर चलते हैं, और देखते हैं कि हमारे पास कुछ brands की types और भी हैं, तो इसमें जो पहली type आपको नजर आ रही है, वो है हमारे पास retail brand, retail, store create their brand, thoroughly physical design of their store, feature like, store layout, lightning, in music to customer, आप यहां पे देखें, आपका retail brand है, कि आपकी जो है, ब्रेंड की, look, for example, अगर मैं बात करूँ कि आप brand market के उपर, अगर आपका कभी जाना हूँ, दाहौर में या मुलतान में, तो वहां पे आप outfitter को visit कर लें, या लिवास को visit कर लें, या आप डाइनर को visit कर लें, या आप किसी और brand, जे डाट को visit कर लें, तो वहां पे आप जाएंगे, तो उनका जो है, आपको जो physical layout है, या वहां पे जो lightning है, वो एक different number आएगी, और वो चीज़ें जो है, आपको differentiate करती है, from the local brand to the international brand, और within the film brand, इसके बाद अगला जो brand है, हो मार पाफ cultural brand है, cultural brand, this kind of branding, user, recognizable culture, our original symbol to promote a product and for, for example, bakery that uses, if I tower in making cakes, के एक बेकरी है, जो if I tower की जो है, वो shape बनाती है, cakes की, तो वो उनकी एक culture वहां पे आ जाता है, अगर हम बात करें अपने culture की, तो अगर हम सिंध के अंदर चले जाते हैं, तो वहां पे, सिंधी culture के brand है, अगर हम पंजाब के अंदर आते हैं, तो यहां पे पंजाबी के अंदर चले जाते हैं, तो वो पक्तुम का वहां पे branding है, वहां पे जो culture है, उस हिसाब से वहां पे चीज़ें दस्तियाब होती है, इसके बात next जो है, वो online brand है, online brand refer to the aspect of the business identity that makes manage through the internet and mobile app, अग यूंके हम online app use करके काम करें, इसके बाद आगे जो है, हमारे पास offline brand है, offline branding emphasis, every type of branding that happen in the real physical world, के आपका जो भी brand है, वो आपका offline brand भी है, तो यह दोस्तों हमारे पास discussion हो गई brand की, अब इसके बाद अगला जो एहम topic है, वो है हमारे पास packaging, अब packaging क्या है, packaging is the act of enclosing or protecting the product using a container to aid its distribution, identification, storage, promotion and usage, के हग को किसी ऐसे container के अंदर डाल दें, जिससे हमें distribution में असानी हो, जिससे हमें उस product की identification में असानी हो, जिससे हमें उसको store करने में असानी हो, तो वो बाहर वाला जो packet है, या जो wrapper है, या जो container है, ये हमें packaging कह लाता है, अब packaging की भी हमारे पास मुख्ली सक्सा तो यहां पे जो तीन एहम उसकी packaging की types हैं, उनको हम देख लेके हैं, पहली जो है, वो है हमारे पाफ primary packing. अब primary packaging, primary packaging also referred to as a consumer packaging, is in the direct contact with the product and its intent for the customer to identify gain product knowledge and the product consumption. तो यहां पे हमें बताया जा रहा है कि यह अब laser की यहां पे आपको packaging रखर आ रही है, तो आप जब भी किसी shop पे जाएंगे तो फॉरन ही आपके mind में आएगा कि अगर आपने कुछ हलका पुलका खाना है, तो यह आपको laser बेहतरीन है, तो यहां पे देखें laser की जो बाहर internal look ह है, तो यह जिसके अंदर laser रखे गए यह उसकी packaging है और यह primary है और यह direct customer के साथ deal करती है, इसके बाद second जो आपके पास नवर आ रही है, वो है secondary packaging, अब secondary packaging forms the second package layer that the customer to hold and large quantity of the product from the point of sale to the doorstep of the customer, कि आप उसको hold करके अपने घर तक ले जाने के लिए use करते हैं, अब यहां पे दे Coke की bottle आपको नजर आ रही है, Coke की bottle जाए, Coke basically जो है, वो इस bottle के अंदर है, तो यह भी एक packaging है, तो वो हमारी primary packaging है, लेकिन यहां पे six bottle का एक pack बनाया गया है, इस pack को hold करने के लिए, यहां पे दर्वियान में अगर आप देखें, तो पकड़ने के लिए जगा भी माजूद है तो यह जो packaging की गई है, जिससे हम hold कर सकते हैं, इन छे bottle को एक अठे पकड़ सकते हैं, यह हमारी secondary packaging है, इसके बाद जो last हमारे पाफ packaging है, वो इटरैट्वी packaging, अब यह क्या होती है, alpha referred to bulk traffic packaging is used to group a large quantity of particular product to transport it from point A to point B, अब यही पर अगर मैं यही coke वाली example लूँ, तो यही जो हमने secondary packaging के अंदर pet बनाए हैं, इनको हम लकड़ी के डिबों के अंदर ताके यह safe जा सकें, यह हमने बाहिर से lamination भी कर दिया है, तो यह जो packaging होगी, यह हमारी territory packaging होगी, इससे क्या होता है, इससे हम एक point of sale से, दूसर point of sale तक जो है, वो product को easily भीजवा सकते हैं, तो यह दोस्तों हमारे पास packaging का concept है, इसके बाद हमारे पास जो अगला concept है, वो हमारे पास labeling का है, दोस्त, हम दोस्तों से गुजारिश है कि आप लोग YouTube के पर ही lectures को देखा करें, डाउनलोड करके नहीं देखा करें, ताके मुझे भी फाइदा हो, और मैं इसी तरह आप लोगों के लिए lectures record करता हूँ, अब labeling क्या है, labeling is the part of branding and enable product identification, यह हमारी branding का part है, जिससे हमें product की identification के अंदर असानी होती है, it is printed information that is bounded to the product for recognition and provide detailed information about the product, यह कुछ information होती है, जो हमारी product के उपर मजूद होती है, जिससे हमें product की identification के अंदर या उसकी recognition के अंदर हमें असानी होती है, customer can make decision easily at the point of the purchase, seeking the labeling of that product, label को देखते ही जो है, वो लोग उस चीज़ को खरीब लेते हैं, इसी तरह जैसे हमने branding की और packaging की examples देखी, तो हम इस labeling की भी types देखेंगे, हमारे पास labeling की भी तीन main types है, पहली जो है वो brand label है, अचाहिए, अचाहिए, आपको जो है वो brand आरही है, एक जार के अंदर तो यह हमारा जो है, वो brand है, MacDonald का, तो इनका जो logo है, या इनका जो नाम है, इस से हम represent कर सकते हैं, कि ये जो आपको को drink दी जा रही है, ये MacDonald से आपने ली है, तो ये MacDonald के logo वाला जो है, ये एक label है, इसके बाद मारे पाफ जो second labeling की type है, जो second labeling की type है, वो है descriptive label. अब descriptive label क्या है? descriptive level is the one that indicates significant information about the product such label include the product ingredients distinct uses instruction prescription for the use product information date of manufacturing date of expiry size and the value of the product so here पे देखें आपको एक complete information दी जा रही है Coca-Cola के हवाले पे यह जो टेबल आपको नगर आ रहा है इसके अंदर इसके ingredients लिखे हुए है और यहां पे यह भी लिखा होता है चेल before use और इसके आप इससे पहले ठंडा कर लें 200 ml की यह बोतल है तो यह आपको सारी जो है information कोक की दी जा रही है तो यह आपके पास एक descriptive label है इसके बाद आपने जो है वो खाली करके जो है वो dustbin के अंदर डाल लिए तो यह different चीज़ें यहां पे दी गई है इसके बाद आखरी जो हमारे possible contain a lot of information and provide the specific detail regarding the product की यह में specific जो है information देता हूँ product के हवाले से it differ from the descriptive labeling and provide detail instruction and how to use the product and how to take care कि आपने कैसे इसको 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 जो है वो safe रखना है these label include receive thoughts clearing direction तो यहां पे देखें लिका दू नाट stack कि आप इसको जो है वो do not stack यह sold लिखा हूँ है urgent ते कि do not bend इसको आप bend नहीं कर सकते handling with care आपने इसे एहतियार से इस्तमाल करना है keep रहा है खुश की जगह पर रखें और caution heavy दिया हूँ है कि इसको ज्यादा ना उठाएं तो यहां पर यह do not open with a knife कि आपने इसे चाकू से open नहीं करना है this way आप इस से जो है ऊपर की तरफ जा तो यह do not crush आपने इसको crush भी नहीं करना है documented in close इसके अंदर document तो यह different जो है वो information दी गई है product के आवाले से कैसे आपने इस्तमाल करना है कहां पर रखना है open कैसे करना है तो यह हमारे informative label होते हैं इस तरह के जो हमें information provide करते हैं तो यह थी दोफ्तो हमारी आज की class आज की class कर थोड़ा फा time दी over हो गया है लेकिन आज की class कर जो topic था दोफ्तो वह बहुत एहम था हमने brand को देखा packaging को देखा और labeling को देखा और मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि कैसे इन तीनों के अंदर फार्क है उमीद है आप लोगों को फर्क वाज़ हो गया होगा दोस्तो आखिर में मैं यही कहूंगा कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो आप उन्हें like कीजिए दोस्तों के साथ share किया करें जि